तो बच्चों ये क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है। अगर आप इस क्वेश्चन नंबर थर्टी वन को ध्यान से देखेंगे तो उसमें आपके पास एक फंक्शन गिवन है और इसमें आपसे फाइनली ये पूछा जा रहा है कि the number of points of discontinuity of f x in R, यानी कि आपसे पूछा जा रहा है कि ये फंक्शन कहाँ कहाँ अपनी डोमेन में कंटिन्यूअस है, तो ये आपको बताना है। तो बच्चों अगर फंक्शन कंटिन्यूअस होगा तो आप जानते हैं सबसे पहले हमारे पास एक पॉइंट होगा रूट थ्री, तो सबसे पहले हम रूट थ्री पे चेक करेंगे। हम देखेंगे कि उस फंक्शन का रूट थ्री प्लस पे जो फंक्शन होगा वो क्या होगा, जब x root three से बड़ा है तो वो होगा root three x minus one. हम इसकी लिमिट निकाल लेते हैं, तो root three into root three three हो जाएगा और थ्री माइनस वन हो जाएगा टू। फिर हम क्या करते हैं, इसकी लिमिट निकाल लेते हैं रूट थ्री माइनस पे, यानी जब x root three से छोटा है। तो यहाँ पर अगर हम वो फंक्शन की डेफिनेशन देखें तो one plus x square, x की जगह रूट थ्री डाल देंगे तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो जाएगा, थ्री प्लस वन फोर और ये हो जाएगा टू। इसका मतलब बच्चों ये रूट थ्री पे तो फंक्शन कंटिन्यूअस है क्योंकि इसकी एल एच एल और R H L limit equal आ रही है। अब बच्चों हम फोर पे चेक कर लेते हैं। तो बच्चों जब हम लिखेंगे फोर माइनस, तो फोर माइनस पे फंक्शन की डेफिनेशन है root three x minus one, यहाँ पे फोर पुट करेंगे तो ये हो जाएगी four root three minus one. और जब हम डालेंगे फोर प्लस पे, तो फोर प्लस पे फंक्शन अगर आप ध्यान से देखें तो वो इंटीग्रल पार्ट ऑफ एक्स है, तो इंटीग्रल पार्ट ऑफ एक्स पर फोर से बड़ा होगा तो उसका फोर से फाइव मान लिख के बीच में कोई नंबर होगा तो उसका इंटीग्रल पार्ट फोर आएगा। इसका मतलब ये वाला बच्चों डाउटफुल केस बन गया, फंक्शन x equal to four पे कंटिन्यूअस नहीं है, यानी number of point of discontinuity पूछी जा रही थी इसी में, तो एक पॉइंट तो आपको मिल गई डिसकंटिन्यूटी। अब आप फाइव, आपका एक डाउटफुल पॉइंट है, अब आप फाइव पे चेक कर लीजिए। तो बच्चों जब आप फाइव पे चेक करेंगे तो ये बचेगा limit x tending towards five plus, five plus पे बच्चों आपका डेफिनेशन है वन माइनस मॉड एक्स, यहाँ पे वन माइनस फाइव करेंगे तो मॉड के अंदर माइनस फोर आएगा और वो फोर हो जाएगा। उसके बच्चों बाद आप फाइव माइनस पर लेंगे, फाइव माइनस पे उसका integral part of x definition है, और अगर x five से छोटा है तो उसका इंटीग्रल पार्ट फोर आएगा, इसका मतलब फाइव पे भी ये कंटिन्यूअस है। इसका मतलब बच्चों आपका डाउटफुल पॉइंट एक ही है कि फंक्शन आपका क्या है, वो x equal to four पे डिसकंटिन्यूअस है। कैसा है? डिसकंटिन्यूअस। इसका मतलब आपका बच्चों यही एक पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी है, इसका मतलब नंबर ऑफ डिसकंटिन्यूटी इसकी एक हो गई। Thank you.